हेल्थ ज़रूरी है में आप सभी दर्शकों का स्वागत। आज हम हमेशा की तरह एक नई बीमारी का चर्चा करने जा रहे हैं। आज की हमारी बीमारी है कोविड। कोविड क्या है, इसका क्या असर है और आयुर्वेदा में इसको कैसे लिया जाएगा, क्योंकि आयुर्वेदा हमारा एक बहुत पुराना सिलसिला है। इसी सिलसिले में हमारे पास एक हेल्थ प्रैक्टिशनर जनाब हरीश वर्मा साहब मौजूद हैं। आज हम उनसे इस सिलसिले में गुफ्तगू करेंगे। जी हरीश वर्मा साहब, आपको बहुत बहुत निगा स्वागत।
Thank you ji, thank you.
Doctor साहब, आपको मैं डॉक्टर साहब कहूँगी, वैद भी कह वैद भी कह सकती हूँ।
जी।
आप ये बताइए कि सबसे पहले कि कोविड है क्या, आप इसको किस तरह देखते हैं?
देखो, कोविड 19 अब तो इसका प्रचार इतना हो गया है कि सारे दर्शक जानते ही होंगे कि कोरोना वायरस जो कि 2019 में डिटेक्ट हुआ था, ये वुहान से बीमारी शुरू हुई। 2019 में एक कोरोना वायरस की नई स्ट्रेन पकड़ी गई जिसको कोरोना वायरस 19 कहा जाता है। उसकी जो इन्फेक्शन हो जाती है, जो लोग उस वायरस से पीड़ित हो गए, अगर कोई लक्षण आ जाते हैं तो उस बीमारी को कोविड 19 का नाम दिया गया है। तो SARS C O SARS corona virus two virus का नाम है और इससे जो इन्फेक्टेड हो जाता है वो वायरस से इन्फेक्टेड हुए पर्सन को हम बोलते हैं कि इसको कोविड 19 की बीमारी हो गई। जब कोई बीमारी होती है तो उसके कुछ लक्षण होते हैं। तो जिन लोगों को कोविड 19 की बीमारी हो जाती है उसके लक्षण हम पढ़ रहे हैं रोज़ मीडिया में बहुत सारी खबरें आ रही हैं। इसके लक्षण जो होते हैं, इसके जो सिम्टम होते हैं, वो चार तरह के सिम्टम देखे गए हैं। एक तो कुछ लोगों को माइल्ड सिम्टम होते हैं, कई लोगों को मॉडरेट होते हैं, कईयों को सीवियर होते हैं, कईयों को क्रिटिकल सिम्टम होते हैं। मैं इसकी थोड़ी थोड़ी चर्चा करूंगा कि कोविड 19 वायरस, कोविड 19 जो कोरोना वायरस टू से जो बीमारी फैल रही है, उसके जो माइल्ड लक्षण है, जो शुरू में तकलीफ होती है पेशेंट को, उसमें 90 परसेंट लोगों को बुखार होता है। सो प्राइमरीली ये एक बुखार है, पहली बात।
आप आप इस यहीं पे मैं एक थोड़ा सा जोड़ना चाहूँगी इसके साथ। कनाडा में हमारा मौसम बदलता है, सर्दी आ रही होती है, तो हमें तो वैसे ही ठंड से दर्द भी हो रहा है, जिस्म में दर्द भी हो रहा है, नाक भी बह रहा है और मुख्तलिफ़ किस्म के वो हो रहे होते हैं।
जी।
तो इस सिलसिले में किस हद तक परेशान होना चाहिए, कब परेशान होना चाहिए और उसका हल क्या है?
नहीं, ये बिल्कुल ठीक कहा आपने कि जुकाम हो जाता है, बुखार हो जाता है, जिसे हम फ्लू कहते हैं, इन्फ्लुएंजा कहते हैं, बल्कि ये बहुत बड़ी आजकल सिरदर्दी बन गई है। किसी को अगर थोड़ी सी छींक आ जाए और खांसी हो जाए, वो एकदम सोचने लगते हैं कि हमें कोविड हो गया है। मैं दर्शकों को बता दूँ कि कोविड एक अलग बीमारी है, फ्लू एक अलग बीमारी है, जो कॉमन कोल्ड होता है वो अलग बीमारी है। इसमें थोड़ा थोड़ा क्लिनिकल भी फ़र्क होता है, इसकी चर्चा भी हम करेंगे। पर मैं पहले अपना कंप्लीट कर लूँ कि जो कोविड नाइन्टीन है, इसकी जो माइल्ड सिम्टम है, पहला सिम्टम बुखार, गले में हल्की सी खराश या दर्द, और तीसरा सूखी खांसी, ड्राई कफ होती है। तीन सिम्टम बड़े कॉमन पाए गए हैं। और इसके बाद अगर पेशेंट को चार पाँच दिन में इतने सिम्टम के बाद अपने आप आराम आ जाता है, तब तो हम मानते हैं मानते हैं कि पेशेंट को माइल्ड कोविड हुआ था। बट अगर सांस चढ़ने लग जाए और सांस चढ़ रहा है, बुखार ज़्यादा हो रहा है, बॉडी एक्स हो रही हैं, बहुत ज़्यादा बदन में दर्द हो रहा है, थकावट, बेहद थकावट और बुखार, खांसी, बलगम, ये सिम्टम अगर आते हैं, हम कहते हैं कि मॉडरेट सिम्टम है। लेकिन अगर मॉडरेट के बाद अगर आठ नौ दिन में पेशेंट ठीक नहीं हुआ तो पेशेंट को सीवियर सिम्टम आने शुरू हो जाते हैं, जिसमें पेशेंट को सांस बहुत ज़्यादा चढ़ने लगता है। ब्रेथलेसनेस इसका मेजर सिम्टम है सीवियर में, और पेशेंट की ऑक्सीजन कम होने लगती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जितने दर्शक इसको सुन रहे हैं ध्यान से दे सुन लें कि कोविड नाइन्टीन में ब्रेथलेसनेस और ऑक्सीजन की कमी ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम होता है। अब ऑक्सीजन की कमी, जिसको हम हाइपोक्सिया बोलते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर किसी को ये पता लग जाए कि उसकी ऑक्सीजन की कमी हो रही है, तो उसको डिसाइड करना पड़ेगा कि वो अपना इलाज घर में बैठ के करे या उसको हॉस्पिटल में जाना होगा। तो कोविड नाइन्टीन में ऑक्सीजन जो है ये एक पॉइंट होता है, डायग्नोस्टिक पॉइंट होता है, जिससे ये पता लगाया जाता है कि पेशेंट क्रिटिकल की तरफ तो नहीं जा रहा। तो उसके लिए एक ऑक्सीमीटर होता है, छोटा सा एक इक्विपमेंट है ऑक्सीमीटर, और वो पंद्रह बीस डॉलर का मिल जाता है। वो सारे लोग आजकल, जैसे हमें हमने थर्मामीटर घरों में रखा हुआ है, ऐसे हम लोग ऑक्सीमीटर भी घर पे ला के रख सकते हैं। यदि आपको बुखार, खांसी, सांस चढ़ रहा है और उसके बाद आप अपनी ऑक्सीजन चेक करते रहिए। यदि आपकी ऑक्सीजन जो है, एस पी ओ टू जो है, वो अगर उसका लेवल 90 से नीचे जा रहा है, तो ये एक सीरियस साइन है। तो आपको तुरंत या तो हॉस्पिटल जाना पड़ेगा या आप अपना 911 पे कॉल करके इमरजेंसी के लिए आप उनको बुलाएँ एंबुलेंस को। और अदरवाइज़ आप अगर 94, 95 आपकी ऑक्सीजन चल रही है तब तक आप अपना घर पे भी बैठ के अपने अगर माइल्ड सिम्टम है क्योंकि अगर हॉस्पिटल्स में बहुत ज़्यादा रश हो जाएगा वो भी एक दिक्कत है। ऑलरेडी
और और वायरस तो है ही है ना, वायरल, यानी ये फ़िज़ा में किसी से किसी को भी हो सकता है।
जी हाँ मैं इसके इसकी भी जानकारी देता हूँ कि ये जो वायरस होता है ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से फैलता है। यानी अगर किसी को वायरस हो गया वो जब कोई भी छींकता है या खांसता है उसके ड्रॉपलेट्स उसके मुंह से निकलने वाली जो बूंदें होती हैं वो किसी फर्नीचर पे गिर जाएं या किसी सोफे पे या टेबल पे गिर जाएं या किसी के फेस पे गिर जाएं तो वहाँ से वायरस दूसरी बॉडी में ट्रांसमिट हो जाता है। ड्रॉपलेट इन्फेक्शन तभी मास्क लगाने के लिए बोला गया है कि मास्क अगर आप लगाते हैं तो आप दूसरों को वायरस नहीं फैलाएंगे। अगर आपको हो भी गया तो आपका तो ठीक हो ही जाएगा, लेकिन आप दूसरों को नहीं फैलाएंगे। तो इसके लिए मास्क का लगाना बड़ा ज़रूरी है। और जैसे जैसे मैंने बताया कि अगर ड्रॉपलेट्स कहीं गिर जाते हैं तो वहाँ सैनिटाइज़ करना बड़ा ज़रूरी है। आजकल सैनिटाइज़र जगह जगह मिल रहे हैं तो सैनिटाइज़ उस जगह को किया जा सकता है, अपने हाथों को सैनिटाइज़ किया जा सकता है। और जब आप बाहर से घर पे आते हैं तो अच्छी तरह हाथों को 20 सेकंड तक धोएं, अच्छी तरह धोएं, जिससे अगर वायरस होगा वो धुल के पानी से निकल जाएगा। तो ये जो प्रिवेंटिव मेजर गवर्नमेंट ने बताए हुए हैं ये बहुत इफ़ेक्टिव हैं। इससे हम लोग कम्युनिटी स्प्रेड रोक रहे हैं कि हमारी कम्युनिटी में ये एकदम ना फैल जाए, ये ना हो जाए कि लाखों लोग एक ही दिन में बीमार हो जाएं। उसको स्लो डाउन करने के लिए ये तीनों चारों मेथड जो है, मास्क का पहनना, सैनिटाइज करना और सोशल डिस्टेंसिंग करना, ये बहुत ज़रूरी है।
चलिए, हमने ये बात तो कर ली कि ये फैलता है, फैल जाता है, लेकिन दो दो बातों पे आपकी राय हमें बहुत ज़रूरी है। एक तो ये कि क्या ये जब बीमारी होती है तो हर बंदा मर ही जाएगा इससे? क्योंकि कॉन्सेप्ट जो इस वक्त डेवलप हो रहा है मीडिया से या इधर उधर से, वो ये है कि ये बहुत ख़तरनाक बीमारी है, बहुत ख़तरनाक बीमारी है। तो ये किस हद तक लोगों को इफ़ेक्ट कर सकती है और किस हद तक इसकी रोकथाम मुमकिन है? और चलिए पहले आप इसी पे बात कर लीजिए कि ये किस हद तक ख़तरनाक है और किस हद तक इससे डरना चाहिए और किस हद तक हमें ये मान लेना चाहिए कि ये प्रिवेंशन से रोकने के लिए है, इसका मतलब मौत का पैगाम नहीं है।
देखिए, जिस तरह के हालात हैं, मैं एक बैलेंस बात करना चाहूँगा। अगर मैं ये कह दूँ कि डरना मत, ये भी ठीक नहीं है, और अगर मैं कहूँ कि ये बहुत ख़तरनाक है, ये भी ठीक नहीं है। दोनों बातें हैं। तो इसमें मैं थोड़ा टेक्निकली बताना चाहूँगा कि पीछे मैं इंडिया में था जब ये बीमारी शुरू हुई है, वहाँ हमने बहुत बारीकी से इसको स्टडी किया और उसमें देखा गया कि ICMR, Indian Council of Medical Research, उन्होंने जब इसके ऊपर रिसर्च की तो उसमें शुरू में ये पाया गया था कि 80 परसेंट लोगों में कोविड पॉजिटिव आ रहा है, कोरोना वायरस पॉजिटिव आता है जब वो टेस्ट करते हैं, लेकिन पेशेंट को सिम्टम ही नहीं है कोई, यानी पेशेंट्स आर एसिम्टोमेटिक. उनके ब्लड में तो कोविड है, उनके जब टेस्ट करते हैं, आरटीपीसीआर टेस्ट करते हैं, उसमें पॉजिटिव आ रहा है, लेकिन पेशेंट कहते हैं जी मुझे ना बुखार है, ना मुझे खांसी है, ना मुझे सांस चढ़ता है, ना मेरी भूख ठीक है, मुझे कोई तकलीफ़ नहीं है, ना मुझे कोई थकावट है, ना मुझे कोई कमजोरी है। तो वो सिर्फ एक कोरोना वायरस कैरियर है, उसको हम बल्कि कोविड भी नहीं कह सकते, उसको हम कोरोना वायरस कैरियर पेशेंट कहेंगे कि वो फैला सकता है लेकिन खुद उसे तकलीफ नहीं है। तो 80 परसेंट लोग तो एसिम्टोमेटिक हैं,
यानी ऐसे लोग जिनका इम्यूनिटी सिस्टम डेवलप है, यानी जो इस बीमारी से मुकाबला कर सकते हैं, लेकिन वो लोग जो इसका मुकाबला नहीं कर सकते वो किस तरह के लोग हैं?
जी। जी जी जी। जी। देखिए, हाँ, ये बिल्कुल ठीक है। इसको हम जनरली जैसा आजकल बहुत सारी इंफॉर्मेशन इंटरनेट पे, सोशल मीडिया के थ्रू हमारे समाज में आ रही है, उसमें ये भी कहा गया है कि जिन लोगों को कोई ना कोई अगर अंडरलाइंग डिजीज़ है, जैसे किसी को क्रॉनिक डायबिटीज़ है, किसी को रीनल फेलियर है, कोई कैंसर से पीड़ित है, या किसी को कोई ऑटो इम्यून डिजीज़ की दवाइयाँ ले रहे हैं, जिसको हम बोलते हैं कि इम्यून सिस्टम कंप्रोमाइज्ड है, तो वो सब लोग जो हैं वो इसका टारगेट रहते हैं। उससे उनमें बीमारी के लक्षण काफ़ी सीवियर हो जाते हैं। जैसे मैंने कहा कि बीमारी चार चरणों में होती है, माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर और क्रिटिकल। जिन लोगों का इम्यून सिस्टम वीक होता है उनमें डेफिनेटली चांसेस बढ़ जाते हैं कि उनको ये बीमारी का बहुत भयानक रूप हो सकता है, जिसमें पेशेंट को सीवियर टू क्रिटिकल सिम्टम्स आने शुरू हो जाते हैं।
और इसी वजह से शायद बहुत सारी डेथ्स भी हुई।
हाँ, डेथ आमतौर पे उन्हीं की हुई है जिनका इम्यून सिस्टम वीक था। शुरू में हमने देखा कि जो 80 प्लस के लोग हैं उनकी डेथ ज़्यादा हो रही थी, या जिनको कोई अंडरलाइंग डिजीज़ है, किसी को कोई लंग्स की बीमारी है, या किसी को डायबिटीज़, हाइपरटेंशन और हार्ट की तकलीफ़ है या फिर किसी को रीनल फेलियर है या लिवर फेलियर है, कोई ना कोई अंडरलाइंग कोमॉर्बिडिटीज़ जिसे बोलते हैं, अगर उस तरह की बीमारी है तो वो लोग ज़्यादा इससे पीड़ित होते हैं और उनको क्रिटिकल या फिर कई बार उनकी डेथ होती है। लेकिन वो डेथ होने की परसेंटेज ओवर द टाइम कम हो रही है। जैसे ये जनवरी 2020 से शुरू हुई थी बीमारी, उस समय तो बिल्कुल भी पता नहीं था कि ये बीमारी का स्प्रेड किस तरह का है, इसका प्रोग्नोसिस किस तरह का है। अब बहुत सारे कंट्रीज़ में इसका इलाज भी हो रहा है। अब जैसे पेशेंट एडमिट होते हैं, बहुत सारी दवाइयाँ कोई कई जगह एंटीवायरल मेडिसिन ट्राई की जा रही हैं, कई जगह इवन यूके में जो स्टीरॉइड्स होते हैं वो उन्होंने देखा कि डेक्सामेथासोन से काफ़ी डेथ रेट कम हो गया, 20 परसेंट लोगों का, जो कि बड़ा इकोनॉमिकल स्टीरॉयड होता है डेक्सामेथासोन, उससे बहुत फ़र्क पड़ता है इस बीमारी में। और फिर जो कुछ दवाइयाँ जैसे हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन वगैरह, ये रेमडेसिविर वगैरह, इनका भी यूज़ किया गया। ये सब एलोपैथिक दवाइयाँ हैं जिन जो मैं मीडिया में जो आप इंफॉर्मेशन आ रही है, मैं एलोपैथिक डॉक्टर नहीं हूँ, मैं तो एक आयुर्वेदिक डॉक्टर हूँ। मैं सिर्फ इंफॉर्मेशन के लिए बता रहा हूँ कि ये एलोपैथिक हॉस्पिटल्स में भी आजकल इसका इलाज हो रहा है और डेथ रेट आगे से काफ़ी कम हो गया। इसकी मैनेजमेंट ठीक है और बहुत सारे शुरू शुरू में लोगों को पता ही नहीं लगता था कि उनकी ऑक्सीजन कम हो रही है। अब जैसे ऑक्सीमीटर मैंने जिक्र किया, ऑक्सीमीटर एक छोटा सा इक्विपमेंट है, इसको ला के रख ले, अपनी ऑक्सीजन चेक करते रहें। अगर ऑक्सीजन 95, 94 से नीचे जा रही है तो तुरंत अपने डॉक्टर को कंसल्ट करें और डॉक्टर आपको गाइडलाइंस देंगे कि आपने ये करना है, ये नहीं करना है।
दर्शकों, इसके ऊपर हम मज़ीद बात करेंगे, इम्यूनिटी क्या होती है, इसमें आयुर्वेदा क्या कहता है और इसके साथ साथ और किस किस्म की घरेलू टोटके और नुस्खे हम इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले चलते हैं एक छोटी सी ब्रेक की तरफ। दर्शकों को हेल्थ ज़रूरी है में स्वागत। हम गए थे वक्फे पे और वक्फे से पहले हमने ये बात की कि हम अब इस बात पे चर्चा करेंगे कि इम्यूनिटी क्या है आखिर, क्योंकि बार बार आप जब भी जाएं सोशल मीडिया से लेके हर जगह पे ये चर्चा किया जा रहा है कि जिनकी इम्यूनिटी कम होती है वो इससे ज़्यादा इफ़ेक्ट होते हैं। तो इस सिलसिले में डॉक्टर साहब आप क्या कहते हैं, इम्यूनिटी क्या है आखिर, ये क्या बला है और ये किस तरह होती है?
देखो, इम्यूनिटी का मतलब होता है कि हमारे बॉडी में जो हमारा ब्लड है, खून है पूरा, उस खून में वाइट सेल्स होते हैं।
अलग अलग तरह के वाइट सेल्स होते हैं। वो वाइट सेल्स जो हैं वो हमारी प्रोटेक्शन करते हैं फ्रॉम एक्सटर्नल इन्वेजन। लाइक अगर कोई बैक्टीरिया, वायरस, फंगस हमारी बॉडी में चला जाता है, वो ब्लड वाइट सेल्स सारा दिन घूमते रहते हैं, वो देखते हैं कहीं वायरस बैक्टीरिया आ तो नहीं गया। अगर कोई वायरस बैक्टीरिया आ जाता है वो उसको घेर लेते हैं, उसको मार देते हैं। ये कॉन्टीन्यूस प्रोसेस होता है, 24 आवर चलता रहता है।
हम्म।
सो इम्यूनिटी का मतलब हो गया हमारे ब्लड में पाए जाने वाले वाइट सेल्स जो कि अलग अलग तरह के होते हैं, और इसमें टी सेल्स, बी सेल्स, जो किलर सेल्स, ये अलग अलग तरह के सेल्स होते हैं। और ये बिल्कुल वैसा ही होता है जैसा हम अपने समाज में देखते हैं, जो हमारी डिफेंस फोर्सेस होती हैं, जैसे मिलिट्री हो गई, पैरामिलिट्री फोर्सेस हो गई, पुलिस हो गई, उसके बाद इक्विपमेंट्स हैं जैसे बम है, स्टेन गन है, जो सिक्योरिटी डिवाइसेस हैं, ऐसे बिल्कुल सेम सिस्टम हमारी बॉडी में है। जैसे टॉन्सिल्स हैं, ये टॉन्सिल्स एक सिक्योरिटी डिवाइस का काम करते हैं। अगर कोई बैक्टीरिया वायरस हमारे मुंह से अंदर जा रहा है तो टॉन्सिल्स पहले अलार्म करते हैं कि देखो कुछ बैक्टीरिया अंदर जा रहे हैं, आप ध्यान करो अपना। तो टॉन्सिल की इन्फेक्शन पहला इन्फेक्शन होता है। अगर कोई भी बैक्टीरिया वायरस, जैसे हमने कोविड की बात की, कोविड में भी जब वायरस नाक और गले से जाता है तो पहले गला पकड़ता है, गले गले से गले में खराश और गले में हल्का दर्द होता है जो कि पेशेंट की अटेंशन ड्रॉ करता है।
ये बेसिकली अलार्म है, यानी ये आपको अलार्म बजता है कि मेरी केयर करें, कुछ ऐसी चीज़ें आ रही हैं अंदर जो कि बॉडी को डिस्टर्ब करेंगी।
अलार्म है। जी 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 जी, ये ये सारा कुछ मिलके हमारे सिक्योरिटी अलार्म, हमारे सेल्स जो वायरस बैक्टीरिया को मारते हैं, ये सारा कुछ मिलके जो एक सिस्टम बनता है उसको हम इम्यून सिस्टम कहते हैं। ये हमारे ब्लड में होता है, नंबर एक। और दूसरा, इम्यूनिटी जहाँ तक आ, हमें कैसे पता लगता है कि हमारी इम्यूनिटी वीक है या हमारी इम्यूनिटी स्ट्रांग है, जिन लोगों को सीज़न चेंज होते ही हल्का सा बुखार, जुकाम, खांसी बार बार होती रहे, एलर्जीज बार बार होती रहती हैं, अर्टिकेरिया होता रहता है, तो वहाँ हम कहते हैं कि आपका इम्यून सिस्टम थोड़ा वीक है। तो वहाँ इम्यूनिटी को एनहांस करने के लिए, उनके सेल्स को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए कुछ ना कुछ उपाय बताए जाते हैं, जिनको हम इम्यूनिटी एनहांसर डाइटरी सप्लीमेंट्स भी कहते हैं, डाइट्स भी कहते हैं। इस तरह से हम उसे साइंटिफिकली लेते हैं।
चलिए, ये बात तो हो गई कि हमारा डिफेंस सिस्टम इंसान के अंदर उसका अपना ही एक सिस्टम है जो कि उसे तमाम बीमारियों की तरफ से अलार्म भी करता है और फिर उसकी हिफाजत भी करता है।
जी,
अगर वो हिफाजत नहीं कर पा रहा और आप बहुत जल्दी जल्दी बीमार हो रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आपका वो सिस्टम जो कि डिफेंस सिस्टम है वो ख़राब है और उस डिफेंस सिस्टम को असल में इम्यूनिटी कहते हैं।
वो भी जी जी।
अच्छा, अब आप ये बताइए कि जो एलोपैथी है ये तो बहुत ही आम एक उस पे चल रहा है और बहुत कंटेम्प्रेरी इस वक्त मेडिसिन का तरीका है, जबकि आयुर्वेदा हज़ारों साल पुराना एक सिस्टम है और दोनों की फ़िलासफ़ी बिल्कुल ट्रीटमेंट की बिल्कुल फ़र्क है।
जी। जी।
तो वायरस का मकाम आयुर्वेदा में कैसे है, साइंसदान इसको बिल्कुल और तरह ले रहे हैं, तो आयुर्वेदा मुझे बहुत दिलचस्पी है ये जानने में कि इसके बारे में क्या राय रखते हैं।
देखिए, अगर वायरस की हम ट्रांसलेशन पढ़ें तो वायरस को विषाणु कहा है, विष अणु, यानी ऐसा एटम जो विष की तरह फैलता है, बिल्कुल जैसे पॉइजनिंग होती है पूरी बॉडी में फैल जाता है, ऐसा एक अणु होता है। मतलब उस समय जो ट्रांसलेशन की गई वायरस की, उसको विषाणु कहा गया। लेकिन जैसा आपने बिल्कुल कहा कि आयुर्वेद की फिलॉसफी जो है वो वात, पित्त और कफ, ये तीन तरह की एनर्जीज होती है, इस पे आधारित होती है कि हमारी बॉडी में कौन सी एनर्जी बढ़ी है, कौन सी कम हुई है, और उसकी हमारी टर्मिनोलॉजी भी अलग है, हमारा मेथड ऑफ ट्रीटमेंट भी अलग होता है। आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट जो होते हैं जनरली उसमें हम लोग पहले तो बॉडी को डिटॉक्स करते हैं, फिर कुछ हम हर्बल सप्लीमेंट्स देते हैं, और फिर एक डाइट का खास ख्याल रखा जाता है और लाइफस्टाइल का ख्याल रखा जाता है। तो आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट के चार पार्ट होते हैं, पहले डिटॉक्स करना, मेडिसिन्स, उसके बाद डाइट और उसके बाद लाइफस्टाइल। तो ये एलोपैथिक सिस्टम से अलग है। एलोपैथिक में तो अब पूरी दुनिया अभी तक वैक्सीन के चक्कर में पड़ी हुई है, अभी वैक्सीन की इंतज़ार हो रही है, लेकिन जब तक वैक्सीन नहीं आता तो हम लोग तो आयुर्वेद से ही कुछ ना कुछ हेल्प ले सकते हैं। इसके लिए मैं आयुर्वेदिक तरीके थोड़े से बताना चाहता हूँ कि हम लोग आयुर्वेदा से अब कोविड के बाद, कोविड के सिलसिले में हम लोग क्या हेल्प ले सकते हैं। हालांकि मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ, अभी तक कोई ऐसा कंक्रीट इलाज नहीं आया है जिससे हम ये कहें कि कोविड 100% ठीक हो जाता है। लेकिन आयुर्वेदा में ऐसे बहुत से मेथड है। तो जैसे मैंने ये कहा कि आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट के चार पार्ट होते हैं। पहला पार्ट होता है संशोधन, कि हमने अपनी बॉडी को डिटॉक्स करना है। अब कोविड जो होता है इसका जो शुरू में प्रभाव आता है और नाक और गले पे आता है, मतलब नाक गला इतने पोर्शन में इसका इफेक्ट रहता है। उसके लिए पेशेंट के, जैसे मैंने शुरू में बताया था कि पेशेंट के गले में खराश होती है और बलगम बनने लगती है और नाक बंद होने लगता है, बलगम बनती है। तो नाक में डालने के लिए हमारे यहाँ तेल, अलग-अलग तेल होते हैं, अनु तेल है, षडबिंदु तेल है, या, या सिर्फ सरसों का तेल ही अगर नाक में डेली आप डालते हैं, तीन बूंद इधर तीन इधर, तो आपका पूरा नेज़ल ट्रैक गले तक जो है वो क्लीन रहता है, उसमें बलगम नहीं जमती।
ये एक बहुत सिंपल तरीका है कि रात को सोते समय या सुबह आप तीन बूंद ना मस्टर्ड ऑयल की इधर तीन बूंद इधर डालें तो आपका जो नेज़ल ट्रैक है वो क्लीन हो जाएगा, जिसको मैं बोलता हूँ कि हमने पूरा अपना संशोधन करना है, डिटॉक्सीफाई करना है। सेकंड आ गया कि मेडिसिन्स। मेडिसिन जैसा मैंने शुरू में कहा कि मेडिसिन हम प्रिस्क्राइब करते हैं अकॉर्डिंग टू द सिम्टम्स. अगर माइल्ड सिम्टम है तो अलग दवाइयाँ होती हैं, अगर मॉडरेट हैं तो अलग हैं, अगर सीवियर हैं तो अलग है, और अगर क्रिटिकल है वो अलग है। उसके लिए तो आयुर्वेदिक डॉक्टर ही डिसाइड कर पाते हैं कि हमें कौन सी दवाई देनी है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो अपने दर्शक घरों में कर सकते हैं। उसके लिए आजकल इंडिया में आयुष मंत्रालय, जो आयुष मिनिस्ट्री ऑफ आयुष है, उन्होंने एक काढ़ा, एक काढ़ा, एक डिकॉक्शन या हर्बल टी रिकमेंड की है जो करोड़ों लोगों ने इस्तेमाल की, और उन्होंने पाया कि जिन्होंने इसको इस्तेमाल किया उसमें कोविड के सिम्टम सीवियर या क्रिटिकल नहीं हुए। अगर कोविड उनको हुआ भी है वो बहुत माइल्ड या मॉडरेट तक, मॉडरेट तक रहा है। तो उसमें चार चीज़ों का काढ़ा बना के या चार चीज़ों की टी बना के ली जाती है और इसका उन्होंने नाम दिया है जिसको बोलते हैं आयुष काढ़ा या आयुष कवाथ। ये इंटरनेट पे अपने दर्शक देख भी सकते हैं, Ayush A Y U S H, Ayush kadha K A D H A काढ़ा। तो इसका फार्मूला बड़ा सिंपल है। उसके लिए आप तुलसी के पत्ते 100 ग्राम लीजिए, सूखे पत्ते तुलसी के 100 ग्राम, 100 ग्राम तुलसी के पत्ते 100 ग्राम, दालचीनी 50 ग्राम, सौंठ जिसे ड्राइड जिंजर कहते हैं 50 ग्राम और 25 ग्राम काली मिर्च। तो चार चीज़ों का पाउडर बना के रखना है, तुलसी के पत्ते, दालचीनी, सौंठ और काली मिर्च। ये चारों का चूरन जिस, जिस रेशो में मैंने बताया है उस रेशो में मिला के इसका पाउडर बना के अपने किचन में रखें। दो चम्मच इस पाउडर के लें और एक स्टील का गिलास पूरा भर के पानी का लें, उसमें इसको उबालना है इस पाउडर को। जब यह उबलते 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 आधा रह जाए तो इसको फिल्टर करके इसको पीना है। यदि आपको शुगर नहीं है तो आप इसमें गुड़ डाल, गुड़ भी डाल सकते हैं। यदि, यदि शुगर नहीं है तो आप इसमें शहद भी डाल सकते हैं, तो इसको मीठा करने के लिए, लेकिन इसमें दूध नहीं डालना। तो इसको आप डेली अगर पीते हैं तो अभी तक की रिसर्च से ये पता लगा है कि जिन लोगों ने भी लिया है या तो उनको सिम्टम आए नहीं, अगर सिम्टम आए भी हैं कोविड के तो वो बहुत माइल्ड या मॉडरेट तक रहे हैं, लेकिन कोई भी व्यक्ति सीवियर या क्रिटिकल स्टेज में नहीं गया। ये एक इंडिया से जो आईसीएम अपने आयुष मंत्रालय बताता है वो मैंने बताया है। दूसरा, जिन लोगों को कोविड हो जाता है वो लोग हल्दी का इस्तेमाल कर सकते हैं। हल्दी के कैप्सूल हर जगह कनाडा में आजकल जितनी हेल्थ फूड शॉप्स हैं हर जगह इसके कैप्सूल मिलते हैं। एक कैप्सूल सुबह एक शाम लगातार आप लें तो आप सीवियर या क्रिटिकल स्टेज में जाने से बच सकते हैं। क्योंकि हल्दी की जो अगर आप प्रॉपर्टीज़ पढ़ते हैं, ये इम्यूनो मॉड्यूलेटर भी है, ये प्लेटलेट एग्रीगेशन को भी रोकता है, क्लॉट नहीं बनने देता, इन्फ्लेमेशन नहीं होने देता, जो कि जाके अगर आप क्रिटिकल केसेस में देखते हैं वहाँ इन्फ्लेमेशन और क्लॉट वगैरह जो बनते हैं वो एक बहुत बड़ी सिरदर्दी होती है। तो हल्दी आपको इसमें बचा सकती है। और दालचीनी के कैप्सूल मिलते हैं, वो आपको बचा सकते हैं। अश्वगंधा एक ऐसी हर्ब है जो आयुर्वेदा में बहुत पॉपुलर है। तो अश्वगंधा के ऊपर जो रिसर्च आई है, अभी एक जापान की ऑर्गेनाइजेशन ने रिसर्च की है जिसमें उन्होंने पाया है कि अश्वगंधा जो है ये कोविड की प्रिवेंशन में बहुत कारगर है। और जितने दर्शक देख रहे हैं वो गूगल पे जाएं, टाइप करें ashwagandha space Covid space research, तो आपको बिल्कुल ये पेपर, रिसर्च पेपर्स नेट पे मिल जाएंगे, जिससे पता लगेगा कि अश्वगंधा भी कोविड की प्रिवेंशन में काम करती है। और इसके अलावा जितनी बलगम को निकालने वाली चीज़ें होती हैं वो कोविड में फ़ायदा करती हैं। इवन अगर आप ब्लैक टी, ब्लैक कॉफ़ी पीते हैं तो आपकी बलगम अगर निकलती रहे, अगर जिससे बलगम जब अंदर जम जाती है तो स्रोतो अवरोध होता है, यानी हमारे चैनल्स ब्लॉक हो जाते हैं जिससे पेशेंट को सांस ही नहीं आता, ऑक्सीजन की कमी भी उसी वजह से होती है। तो अगर स्रोतो अवरोध हम ना होने दें तब भी कोविड से निजात मिल सकती है या उसके सिम्टम्स जो हैं वो सीवियर या क्रिटिकल स्टेज में नहीं जाएंगे। तो बलगम ना बने उसके लिए हमारा जो आयुर्वेद का तीसरा पार्ट है जिसको हम डाइट बोलते हैं, तो डाइट में जिन लोगों को बलगम बन रही है उसके लिए खास हिदायत है कि वो अपने डेयरी प्रोडक्ट्स बिल्कुल बंद कर दें, क्योंकि जितने डेयरी प्रोडक्ट्स हैं, उन जितने मिल्क प्रोडक्ट्स हैं, जैसे दूध हुआ, कर्ड है, योगर्ट है, चीज़ है, मक्खन है, इन सब से बलगम ज़्यादा बनती है। तो अगर आपके बलगम बन रही है तो डेयरी प्रोडक्ट्स आप बिल्कुल अवॉइड करें और ठंडी खट्टी चीज़ें, कोल्ड ड्रिंक्स, आइसक्रीम, खट्टी चीज़ें, सॉस, चटनी वगैरह वगैरह, ये सब चीज़ें बंद करनी चाहिए। ये अभी तक मेडिकल डॉक्टर्स नहीं बताते हैं, ये आयुर्वेदिक डॉक्टर ही बताते हैं, क्योंकि आयुर्वेदा में डाइट को बहुत इंपॉर्टेंस दी जाती है।
डाइट ही तो बेसिक आपकी प्रिवेंशन, आपकी बॉडी का सिस्टम रेगुलेट करती है, एनर्जीज मोटिवेट करती है, वहाँ वहाँ पहुँचाती है जहाँ जहाँ ज़रूरत है।
जी जी। जी।
तो इस हिसाब से मैं ये समझती हूँ कि ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एलोपैथी किसी भी चीज़ को एब्सोल्यूट ख़त्म नहीं करती जब तक कि आपका जिस्म आपके साथ उस पर काम ना करे।
बिल्कुल।
और जिस्म को काम करने के लिए ज़रूरी है कि वो सही फूड ले, जो सही एनर्जीज जो चाहिए, जो ज़रूरत है वो उसके अंदर पैदा हो।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। और इसी का चौथा पार्ट जो होता है लाइफस्टाइल। लाइफस्टाइल में बड़ा ज़रूरी है कि हर व्यक्ति कोविड के दिनों में कम से कम आधा घंटा ज़रूर एक्सरसाइज करे। थर्टी मिनट वॉक या thirty minute brisk walking exercise, yoga, ये सब चीज़ें आपके इम्यून सिस्टम को फिट रखने के लिए बहुत ज़रूरी हैं। और कोविड के दिनों में एक्सरसाइज का बहुत रोल है। और कोविड जो है इससे बचने के लिए अगर अगर हम ये चारों पॉइंट्स अपने जीवन में लागू कर लें, जब तक वैक्सीन नहीं आता तो काफ़ी बचाव इससे हो सकता है।
अब हम आ, अपने प्रोग्राम को ख़त्म करने से पहले कोई ऐसा मैसेज जो आप लोगों तक देना चाहते हो इस प्रोग्राम के थ्रू वो दीजिए, और जो घरेलू आसान चीज़ जो वो अपनी डाइट में शामिल कर लें ताकि वो उनको इस बीमारी में प्रिवेंशन की तरफ रखे।
देखिए, जैसा मैंने शुरू में कहा कि अब ये चारों चीज़ें जो हैं, आप अपनी नाक को डेली साफ़ करें या उसमें तेल लगाएं, सरसों का तेल नाक में लगाया जा सकता है। और दूसरा, गर्म पानी पीना इसमें काफ़ी हेल्पफुल होता है। और तीसरा, जो मैंने घरेलू उपचार ऑलरेडी बताए हैं, उसमें आप उसकी चाय बना के, आयुष काढ़ा की चाय बना के ले सकते हैं, या फिर आप एक छोटा सा फार्मूला और अपने घर में बना के रखिए, काली मिर्च, सौंठ और पिपली, पिपली लौंग पेपर को बोलते हैं, काली मिर्च, सौंठ और पिपली, इसका पाउडर, इसको त्रिकटु कहते हैं। ये थोड़ा सा शहद के साथ मिला के रोज़ चाटते रहें, इससे बलगम नहीं जमती है। क्योंकि आयुर्वेद में आयुर्वेद में कोविड को हम एक ज्वर ही मानते हैं, वात श्लेष्मिक ज्वर बोलते हैं इसको, जो वात और कफ की वृद्धि से बुखार हो जाता है उसी को कोविड कहते हैं। तो हमें वात श्लेष्मिक ज्वर की चिकित्सा ही करनी है और उसी से आराम आ जाता है। और इसीलिए जो अगर आप सौंठ, काली मिर्च और अदरक, सौंठ, काली मिर्च और पिपली, इसका चूर्ण बना के घर में रख लें, थोड़ा थोड़ा चूर्ण शहद के साथ मिला के चाटते रहें, तो आपके बलगम इकट्ठी नहीं होगी। बलगम इकट्ठी अगर नहीं होती है तो आपके सीवियर या क्रिटिकल सिम्टम होने की संभावना कम हो जाती है। और हल्दी का इस्तेमाल किसी भी रूप में करें, चाहे कच्ची हल्दी, चाहे हल्दी का पाउडर या हल्दी के कैप्सूल जो आजकल मिलते हैं, इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक मैं और चीज़ बता दूं कि कोविड के दिनों में जो मानसिक तनाव है ये बढ़ जाता है। बल्कि जो मेडिकल साइंटिस्ट हैं वो ये भी देख रहे हैं कि पोस्ट कोविड कोविड इरा में, कोविड के बाद जो मेंटल हेल्थ के इश्यूज़ हैं वो काफ़ी बढ़ सकते हैं। ये उनको एक अंदेशा है कि अब कोविड के बाद मेंटल हेल्थ की बीमारी बढ़ेगी। उसके लिए आप थोड़ा सा मेडिटेशन और योग, इसका भी जो एक्सरसाइजेज करनी शुरू कर दें। मेडिटेशन इसमें काफ़ी हेल्प करती है और अपने आप को जितना सात्विक रखेंगे हम उतना अच्छा रहेगा।
आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ शामिल होने का और अपनी बहुत ही अच्छी छोटे छोटे टोटके देने का बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद।
Thank you.
दर्शकों, हर बीमारी का इलाज इंसान के जिस्म की सही निगरानी से होता है और उसके लिए आपका फूड बहुत अहम है। एनवायरनमेंट में तब्दीली आती है, लेकिन हमारे अंदर एडेप्टेबिलिटी, जिसको कहते हैं कि हम हर चीज़ के साथ अपने आप को अडेप्ट कर लेते हैं, ये कुदरत का हम पे एहसान है कि हम ये कर सकते हैं। और उसको करने के लिए सही खुराक और सही वर्जिश, सही एक्सरसाइज, अपने जिस्म का ख्याल, इसलिए कि ये वो मशीन है जिसमें आपको सबसे ज़्यादा देर तक ज़िंदा रहना है। इन अल्फाज के साथ आज का हेल्थ ज़रूरी है देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।